Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। आप देखें, हैंडमेड चीज़ों से आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सी हमारी ये पोशाक होने वाली है। ये सारे फ्लावर मैंने हाथ से बना के लगाए हुए हैं और आपको बनाना भी बताया हुआ है। छह नंबर के कान्हा को आपको पहना के दिखा रही हूँ। छह नंबर की हमारी ये पोशाक है, बट कुछ लोग थोड़े से बड़े डायमीटर की पोशाक अपने पांच नंबर के कान्हा को भी पहनाते हैं। थोड़े बड़े डायमीटर की पोशाक कुछ लोग यूज करना पसंद करते हैं, तो जो भी यूज करता हो इसे पांच नंबर को पहना पाएगा। तो ड्रेस आप पांच और छह दोनों साइज को पहना पाएंगे। वैसे सभी साइज के लिए मैंने डिटेल में आपको समझा दिया है, सभी का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर आप ये ड्रेस परचेज करना चाहते हैं तो आप मुझसे परचेज भी कर सकते हैं। अब जन्माष्टमी पास आ गई है तो जन्माष्टमी तक तो आपको ये रिसीव नहीं हो पाएगी, बट हाँ, आप इसे कान्हा की छठी पे पहना पाएंगे और राधा अष्टमी पे पहना पाएंगे। और अगर आप खुद बना लेते हैं तो आप जन्माष्टमी पे भी इसे पहना लेंगे। बहुत ईजी तरीका मैंने बताया हुआ है, आप आसानी से इसे खुद बना लेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहां पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पे कान्हा को पोशाक पहना दी है। आप देखिए बहुत सुंदर लग रही है, सांवले रंग के कान्हा है और येलो कलर एकदम खिल के आ रहा है इनके ऊपर। तो आप भी इसे आसानी से बनाइए और अपने कान्हा को पहनाइए। और परचेज करने के लिए आप seven two three seven eight six two four three nine बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा जी के लिए। सबसे पहले देखिए, मैंने यहाँ पे बुकरम के ऊपर डायमीटर कट कर लिया है। अगर मैं आपको मेजर करके दिखाऊं कि ये कितने इंच का डायमीटर है तो देखिए ग्यारह इंच का डायमीटर है। डायमीटर कैसे कट करना है इसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। मैंने आपको सभी साइज का डायमीटर कट करना बताया है। डबल जीरो से लेके छह नंबर तक के कान्हा का डायमीटर सिर्फ बुकरम का, वो मैंने एक अलग वीडियो अपलोड किया है। बाकी आप सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर और दस नंबर का डायमीटर देखना चाहते हैं तो बेस की वीडियो देखिए, उन सब का भी लिंक मैंने दिया हुआ है, वहां पे आपको मिल जाएगा। दूसरी चीज, अगर आप डायमीटर नहीं कट करना चाहते हैं तो आप कोई भी अपने कान्हा के इस तरह की गोल घेर वाली पोशाक लें, एकदम बीस से इस तरह से मेजर करें, ग्यारह इंच डायमीटर आ रहा है। इतने ही इंच की थाली, प्लेट, कोई भी ऐसा बॉक्स आपके पास हो सर्कल में, वो ले लीजिए और उससे बुकरम के ऊपर रखिए, मार्क करके कट कर लीजिए। एकदम इजी है। तो यहाँ पे डायमीटर कट करने का हर एक तरीका मैंने आपको बता दिया है। मैं क्या करूंगी, देखिए इस तरह से रखना है और ये अस्तर दूसरा वाला मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के कट किया है। हम इसे पूरा कवर करेंगे। तो देखिए इस तरह से ऐसे मोड़ मोड़ के हमें सिल लेना है। चलिए पूरे राउंड पे मैं यहाँ पे सिलाई लगाती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है।
ये देखिए, ये हो गया है। हमें क्या करना है, इस तरह से इसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद यहाँ ऐसे मार्क कर लीजिए, ऐसे नाखून लगाएंगे तो देखिए यहाँ पे ये एकदम स्ट्रेट सा हमारा मार्क आ गया है। हम क्या करेंगे, इस मार्क के यहाँ से सिलाई लगाएंगे, पूरे राउंड पे लगाएंगे और यहाँ से उतार देंगे। चलिए सिलती हूँ। ये देखिए हमने सिल दिया है। अब सिलने के बाद हमें क्या करना है, ये देखिए दोनों सिलाई के बीच से हम इसे कट कर लेंगे, ये इस तरह से एकदम इजी है। ये हमने कट कर दिया। अब यहाँ पे हमारी जो आपको एक्स्ट्रा अस्तर का फैब्रिक दिख रहा है उसे कट करके हटा देना है। ये जो हमारा मेन जो है बुकरम वाला वो बेस हमारा रेडी हो गया है। ये इस तरह से हम कट कर लेंगे। यहाँ से कट करने के बाद यहाँ पे देखिए जो भी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा इधर दिख रहा है वो सब आप इस तरह से कट करके हटा दीजिए। एकदम आसान तरीका बता रही हूँ, किसी भी साइज में आप बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। ये देखें बहुत डिटेल में मैंने आपको समझाया हुआ है। और जन्माष्टमी तो पास है, जन्माष्टमी के लिए आप बनाइए, नहीं तो अभी तो हमारे कान्हा की छठी आएगी, इसीलिए मैंने येलो कलर बनाया है। छठी पे आप बना सकते हैं। फिर राधा अष्टमी आएगी, राधा अष्टमी पे पहनाने के लिए बना सकते हैं। ये हमारा हो गया। अब हमें देखिए क्या करना है, ये पूरा आप यहाँ से यहाँ तक ऐसे नाप लीजिए, हमारा लगभग पाँच इंच के करीब में आ रहा है। तो मैंने यहाँ जो ऊपर की लगाने के लिए नेट का फैब्रिक कट किया है उसकी अगर आपको चौड़ाई बताऊं तो देखिए आधे से अधिक है, आधे से अधिक है हमें रखनी है। हम इस तरह से इतनी दूर लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये पट्टी ले ली है अपनी। चलिए अब आपको प्लेट डालना बताती हूँ कैसे प्लेट डालनी है। तो देखिए इस तरह से पहले आगे से मोड़ लीजिए और मोड़ने के बाद एकदम घनी प्लेट हमें डालनी है, क्योंकि देखिए हम पिंक कलर का फैब्रिक लगा रहे हैं और येलो के ऊपर लगा रहे हैं, तो कहीं से भी हमारा येलो दिखना नहीं चाहिए, इस चीज़ का ध्यान देना है हमें, इसलिए हम यहाँ पे घनी फ्रिल बनाएंगे एकदम। नॉर्मल अगर हम यूज़ करते हैं तो साढ़े तीन पट्टी यूज़ करते हैं इतने बड़े डायमीटर पे, बट यहाँ पे मैं चार पट्टी यूज़ करूंगी पैंतालीस पैंतालीस इंच लंबाई की। अगर आपको डिटेल में सभी साइज की लंबाई की पट्टियां देखनी है कि कितनी कितनी इंच लंबी होती है, तो सभी साइज के बेस की वीडियो मैंने अपलोड की है, सभी का लिंक मैंने आपको दिया हुआ है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप जाइए चेक कर लीजिए कि किस साइज में मैंने कितनी पट्टियां लगाई हुई हैं। जिस भी साइज का आपको चाहिए मैंने बहुत डिटेल में वहां पे भी लिख दिया है सब कुछ, तो आपको इजीली मिल जाएगा। देखिए मैंने पूरे पैंतालीस इंच के फैब्रिक से एक बार में ही प्लेट बना दी है। मान लीजिए मेरी आदत है, मैंने एक बार में बना दी, आप थोड़ी थोड़ी करके बना सकते हैं। ये देखें इस तरह से यहाँ पे रख के सिल दूंगी, ये ऐसे करके। तो इसे हम सिलते हैं।
ये लगभग एक से डेढ़ इंच में हमारा इकट्ठा हो जाता है। जो ही लास्ट प्लेट स्टिच होगी, सुई हमारी अंदर जाएगी। पीछे से हम उठा के अगर देखिए खींचते हैं तो ये निकलेगा नहीं। अब मैं आपको यहाँ पे दूसरी पट्टी अटैच करना बता देती हूँ कि कैसे हम अटैच करते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, इसे आगे से मोड़ लीजिए। मोड़ने के बाद हम ऐसे फ्रिल बनाएंगे। और यहाँ पे लगे हाथ में ये भी आपको समझाती हूँ कि कैसे हम थोड़ी थोड़ी सी प्लेट बना सकते हैं। मान लीजिए मैंने इकट्ठी ढेर सारी प्लेट बना दी, इसे भी मैं इकट्ठा ही बना के लगा दूंगी, बट आपको समझाना है तो देखिए इस तरह से थोड़ी सी प्लेट बनाई है, पाँच से सात प्लेट मैंने बनाई है। अब यहाँ पे ऐसे रखूंगी और रखने के बाद हमें पीछे से उठाना है। उठाने के बाद देखिए कोई भी चीज लीजिए, इसकी हेल्प से आप इसके अंदर इस तरह से इसे सेट कर लीजिए। ये देखिए सेट हो गया है। सेट होने के बाद हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये इस तरह से सुई हमारी फिर अंदर गई, हम पीछे से उठाएंगे और फिर से अपनी प्लेट बनाना स्टार्ट कर देंगे। देखिए पहली प्लेट को यहाँ पे हमें सेट करना होगा इस तरह से, दूसरी प्लेट भी हम सेट कर लेते हैं। दो तीन प्लेट आप इस तरह से सेट करेंगे, फिर आपका ये लगभग बाहर आने लगेगा, तो हमें इजी हो जाएगा प्लेट बनाना। ये देखिए बहुत आसान तरीका है गाइस, एकदम आसानी से आप बना सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ दो पट्टियां लगाई हैं, अभी मुझे दो और लगानी है। तो चलिए मैं उन दोनों को भी यहाँ पे स्टिच कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे फ्रिल बना दी है। अगर मैं आपको इसकी कमर मेजर करके दिखाऊं कि फ्रिल बनाने के बाद पूरी ये कमर हमारी कितने इंच की हो गई है, तो देखिए इस तरह से सीधा करके और हम नाप लेते हैं। यहाँ पे हमारा साढ़े छः इंच आ रहा है। ये देखिए एकदम साढ़े छः इंच है। हमें क्या करना है, अपना ये बेस लेना है। बेस पे हम इस तरह से रखेंगे। ये देखें ये ऐसे करके नाप लेंगे कि पूरी गुलाई पे आ रहा है कि नहीं। तो देखिए थोड़ा सा छोटा आ रहा है, तो जब इस तरह से थोड़ा छोटा है तो हम इसे हल्का सा ऊपर से लगा लेंगे इस तरह से। देखिए आप क्या करें, ऐसे पूरा राउंड बना लीजिए। ये देखिए बस ये हमारा पूरा कवर हो गया। हम इस पे पूरे राउंड पे सिलाई लगा लेंगे। तो इसे हम कैसे लगाते हैं, ये देखें ये हमारा बुकरम का पीस है, ये हमारा नेट वाली पट्टी है। हम इस तरह से हल्का सा बाहर निकाल के लगाएंगे, तब जाके हमारा पूरे राउंड पे सेट होगा। देखिए इतना बाहर निकला हुआ है। तो चलिए अब इसे मैं सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। पूरे राउंड पे हम इसे स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पे सिल दिया है। सिलने के बाद हम क्या करेंगे, इसे उल्टा करेंगे और उल्टा करने के बाद यहाँ उल्टी साइड से हम पूरे राउंड पे एक बार सिलाई लगा देंगे। उसके बाद जो भी हमारा पिंक कलर का एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो कट करके हटा लेना है। चलिए सिलती हूँ।
ये देखिए, ये हमने यहाँ पे सिल के जो एक्स्ट्रा था कट कर लिया है। अभी देखिए कहीं से ऊंचा है थोड़ा बहुत और कहीं से हल्का बहुत नीचा है। हमें क्या करना है, बस सिंपल यहाँ पे ऐसे राउंड में एक सिलाई लगानी है। चलिए सिल लेती हूँ। हम इस साइड से सिलाई लगाएंगे जिससे हमारी प्लेट का फेस इधर रहेगा तो सिलाई इजी हो जाएगी। बस इस पे हमें सिलाई लगा लेनी है नॉर्मल। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पूरे राउंड पे सिलाई लगा दी है। अब जहाँ जहाँ हमारा थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा है वो हम इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखें, ये ऐसे करके एकदम इजी है, आसानी से बना सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसे आपको बनाने में। और बहुत कम मटेरियल का यूज़ किया है मैंने और काफ़ी हमारी हैवी ये पोशाक बन के रेडी हुई है, ये इस तरह से। अब हमें यहाँ पे येलो नेट लगानी है। अब देखिए येलो कलर वाली जो नेट हम कट करेंगे वो हमें इस तरह से कट करनी है। यहाँ हल्का सा इस पे चढ़ जाए और हल्का सा हमारी बाहर निकल जाए। ये देखें, ये ऐसे, ये यहाँ पे पिंक वाले के ऊपर थोड़ी सी चढ़ गई है और इधर बाहर निकल गई है। ये हमने डबल ली हुई है। अगर मैं आपको इसकी चौड़ाई मेज़र करके दिखाऊं कि कितने इंच है तो यहाँ पे ये पाँच इंच है और यहाँ अगर हम मेज़र कर रहे हैं तो हल्की सी देखिए चढ़ाने के बाद और हल्की सी निकालने के बाद ढाई इंच आ रहा है। तो ढाई इंच को इस तरह से आप डबल करिए, पाँच इंच हो गया। यहाँ से आप इस तरह से मेज़र करें, जितना भी आता है उसको डबल कर लीजिए, बहुत ईजी है। तो मैंने यहाँ पे वही अपनी 45-45 इंच लंबाई की चार पट्टियां ले ली हैं। जितनी पट्टियां यहाँ उतनी ही पट्टियां नीचे, बस अंतर यह है कि नीचे वाली डबल है, ऊपर वाली हमारी सिंगल थी। हमें क्या करना है, ये देखिए इस तरह से इसे वैसे ही प्लेट बनाएंगे, बस यहाँ पे प्लेट हमारी जो है वो दूर दूर रहेगी ऐसे। ये देखिए ये इस तरह से दूर दूर रहेगी और फोल्डेड साइड हमने नीचे रखी हुई है, खुली हुई साइड हमारी ऊपर है। ये सिल देंगे इस तरह से। लास्ट प्लेट स्टिच हुई, सुई अंदर गई, पीछे से उठाएंगे। देखिए ये खुली हुई साइड इधर है हमारी, हमें ऐसे प्लेट फिर से बनाते चले जाना है। ये देखिए इस तरह से एकदम इजी तरीका आपको बता रही हूँ गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप जरूर ट्राई करिए अपने कान्हा के लिए। ये देखिए, और आप परचेज करना चाहते हैं तो आप मुझसे परचेज भी कर सकते हैं ये ड्रेस। आप मुझे seven two three seven eight six two four three nine बहत्तर सैंतीस छियासी चौबीस उनतालीस पे व्हाट्सअप मैसेज करके ले सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे इसी तरह से अपनी ये पूरी प्लेट बना लेती हूँ चारों पट्टियों से, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे स्टिच कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से यहाँ पे ये पूरे पे लगाएंगे, यहाँ ऐसे रख के और पूरे राउंड पे सिल लेना है। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। हल्का सा आपका बाहर निकला रहेगा, इस चीज को आपको ध्यान देना है। चलिए सिल लेते हैं।
ये देखिए हमने यहाँ पूरे पे लगा दिया है। अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है उसे कट कर देंगे। ये मैंने कट कर दिया, ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे नेफा अटैच कर लेते हैं और इस पे हम एक बार और सिलाई लगा देते हैं। अब देखिए ये जो सिलाई मैंने लगाई है वो लगभग हाफ इंच नीचे से लगा ली है, जिससे ये और अच्छा लगने लगा है, सेट हो गया बहुत अच्छे से। अब मैंने यहाँ और एक पट्टी ली है और ये पट्टी कैसे कट करना है इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। वहां पे मैंने आपको सिर्फ नेफा लगाना बताया है, वो वीडियो आप जरूर चेक करिएगा, तो वहां पे आपको और एक पट्टी मिल जाएगी। हमें क्या करना है, इसे इस तरह से मोड़ना है। मोड़ने के बाद एक बार और मोड़ेंगे, दो बार मोड़ने के बाद ये देखें उल्टी साइड से हमें लगाना है। तो यहाँ पे इस तरह से रख के सिलेंगे। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। पूरे राउंड पे सिलना है और स्टार्टिंग में अपनी सिलाई को लॉक जरूर करना है। ये देखिए सिलने के बाद मैंने हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के इसे कट कर दिया है, जो हमारा एक्स्ट्रा नेफा था। अब हम इसे फ्रंट पे लेके आएंगे, ये इस तरह से, और यहाँ पे जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा है उसे मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद ऊपर से भी इसे हम हल्का सा मोड़ेंगे और ये मैंने रेडीमेड डोरी ली हुई है, यहाँ पे रख के और पलट के सिल देना है इस तरह से। यहाँ पे भी आप स्टार्टिंग और एंड में अपनी सिलाई को लॉक जरूर करिएगा। और दूसरी चीज़ ध्यान देने वाली, डोरी के ऊपर से सिलाई नहीं लगानी है हमें। चलिए सिलती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमारा जो मेन बेस था वो रेडी हो गया है। नेफा भी आप देखें कितना फिनिशिंग से हमारा लग गया है, एकदम गोल। अब हम इसे साइड करते हैं। मैंने यहाँ पे ये पट्टी ले ली है फ्लावर बनाने के लिए। अगर मैं आपको इसे मेजर करके दिखाऊं तो देखिए चार इंच इसकी चौड़ाई है और नौ इंच इसकी लंबाई है। हमें क्या करना है, इसे किस तरह से बनाना है आप ध्यान से देखें। बहुत इजी है, बहुत ही ज़्यादा इजी है। सबसे पहले तो हम इसे यहाँ से मोड़ेंगे। ये देखिए मैंने मोड़ लिया। मोड़ने के बाद हमें यहाँ से मोड़ लेना है इस तरह से। ये देखिए अब हम यहाँ से इसे एकदम, ये देखिए ऐसे पूरा टाइट, ये इस तरह से एकदम टाइट, ये देखें एकदम टाइट मैं रोल कर रही हूँ इसे। ये मैंने इतना रोल कर लिया। आप देखिए ये हार्ड हो जाएगा जब आप इस तरह से रोल करेंगे तो। अभी ये जो हमने फोल्ड किया था इतना हिस्सा हमारा बचा हुआ है। अब देखिए नीचे से अंगूठा, ऊपर से उंगली, नीचे से अंगूठा, ऊपर से उंगली लगाई, इसे हमने इस तरह से नीचे घुमाया और यहाँ से इसे हमने एक बार रोल करके और ये वाला भी फैब्रिक पकड़ लिया जो हमने घुमाया था। फिर वही नीचे से अंगूठा, ऊपर से उंगली, ये घुमा दिया। ये देखें इस तरह से, आप ध्यान से देखिए, नीचे से अंगूठा, ऊपर से उंगली, ये हमारा यहाँ नीचे गया और इसे हमने रोल कर लिया, रोल करके नीचे से पकड़ लिया। बहुत इजी है, इतना ज़्यादा इजी है। अगर आप एक बार इसे बनाना सीख गए तो आप बहुत जल्दी जल्दी से कई सारे फ्लावर बना लेंगे। बहुत इजी है गाइस। ये देखें इतना मैंने बना लिया है। लास्ट में जो फैब्रिक बचा है वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा है तो थोड़ा सा कट कर लेती हूँ और जो बच गया इसे हम यहाँ मोड़ेंगे। ये देखिए आपका यहाँ पे ऐसे पूंछ जैसा निकल जाएगा। ये देखिए अब मैं क्या करती हूँ, अगर मैं बताऊँ तो मैं देखिए इस तरह से स्टेपलर लिया और पिन कर दिया। ये देखें अब ये ना खुलेगा, कुछ भी नहीं होगा। आप सुई धागे से सिल लीजिए। हम क्या करेंगे, ये फ्लावर यहाँ यहाँ पे लगाएंगे। तो मैंने कई सारे फ्लावर बनाए हुए हैं, आप देखें ये सारे मेरे हाथ से बने हुए फ्लावर हैं। आप आसानी से ये ड्रेस धुलिए, कुछ भी करिए, खराब नहीं होगी। बस आप बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ें यूज़ करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा उसे रोज़ रोज़ धुल नहीं पाएंगे। अभी तक की तो आप अगर देखेंगे तो हमने कुछ भी बहुत ज़्यादा हैवी इसमें नहीं यूज़ किया है। एक चीज़ मैं यूज़ करूँगी वो है ये हमारा पेप्स, ये मैं यूज़ करूँगी रानी कलर के। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ये देखें ये पेप्स को हम, अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो फिर आप इसे धो नहीं पाएंगे बहुत ज़्यादा। ये नीचे से मैं कट कर लूँगी और इसे हम कैसे लगाएंगे, देखिए एक फ्लावर लगाना है और एक पेप्स लगा देना है, फिर एक फ्लावर और फिर एक पेप्स। इस तरह से हम यहाँ पे इसके पूरे राउंड पे इसे लगाएंगे। तो ये सब मैं चिपकाने वाली हूँ, आप इसे सुई धागे से सिल भी सकते हैं। चलिए मैं चिपका लेती हूँ, मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं है, सिलूंगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और मेरी ग्लू स्टिक भी बहुत अच्छी है, मैं चिपका के अगर इस पे से उचाड़ूंगी तो हमारा कपड़ा फट जाएगा बट निकलेगी नहीं वो, तो इसलिए मैं इस पर चिपका लूंगी अब जल्दी जल्दी से, फिर आगे बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने इसे डेकोरेट कर दिया। आप देखिए कितनी सुंदर लग रही है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से। अगर आप एक्स्ट्रा में देखेंगे तो मैंने ये पिप्स और ये छोटी-छोटी बूटियां लगाई हैं। यहाँ पे आप छोटे-छोटे यही येलो छोटे-छोटे फ्लावर बना के लगा सकते हैं। और पिप्स की जगह पे आप कोई भी बटन, स्टोन, कुछ भी अगर आपके पास पिंक कलर में है, ये लेस कुछ भी लगा सकते हैं, तो आप इसे रेडी कर पाएंगे। बहुत सुंदर सी हमारी ये पोशाक बन के रेडी हो गई है। अब देखिए आपको क्या करनी है। मैंने तो ये सैंपल के लिए बस आपको दिखाने के लिए लिया है, क्योंकि मेरी पट्टी यहाँ पे देखिए ये रेडी है।
आपको कोई भी छह इंच चौड़ाई लेनी है या चार इंच चौड़ाई है, बट छह इंच चौड़ाई लेनी है। इस तरह से मोड़ेंगे, इधर से इधर से मोड़ेंगे, फिर दोनों को इस तरह से एक दूसरे के ऊपर मोड़ के और सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे जहाँ पे सिलाई लगाइए वहीं पे अपनी गोटा पट्टी वाली लेस लगा लीजिए, तो आपकी ये पट्टी रेडी हो जाएगी। अगर मैं आपको इसकी लंबाई बताऊं तो जो लंबाई है वो हमारी साढ़े ग्यारह इंच के करीब में है। हम इस तरह से मोड़ेंगे, मोड़ने के बाद हमें यहाँ से कट करना है। कट करने के बाद इस पे हम तिरछी सिलाई लगाएंगे और खोल के यहाँ पे हम अपनी डोरी स्टिच कर लेंगे। डोरी के लिए भी मैं गोटा पट्टी वाली लेस ही यूज करूंगी क्योंकि पतली होती है और बहुत कंफर्टेबल होता है, बांधना इजी होता है। चलिए सिल के डोरी लगाती हूँ, फिर हमारी चोली भी रेडी हो जाएगी। ये देखिए हमारी चोली भी रेडी हो गई और छह नंबर के कान्हा यहीं पे बैठे हुए हैं। अब चलिए मैं पहना के दिखा देती हूँ आपको। ये सभी कान्हा जी लोगों को मैं सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ही रखती हूँ, मैं इनकी सेवा पूजा नहीं करती। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो ड्रेस है मैंने पहना दी छह नंबर को। आप देखें कितनी सुंदर लग रही है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से हमने इसे बनाया है। तो आप भी इसे आसानी से बनाइए और अपने कान्हा को पहनाइए। एकदम डिटेल में मैंने आपको समझाया हुआ है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।